Question type four, type four जो क्वेश्चन है दोस्तों, अभी तक हम लोगों ने जितना क्वेश्चन सॉल्व किया, अभी तक हम लोगों ने जितना क्वेश्चन सॉल्व किया, तो नोट कीजिए कि फर्स्ट लाइन, फर्स्ट लाइन जो हमें बताई जा रही है कि किसी डिस्टेंस में जाओ, किसी भी दिशा में जाओ और कुछ आपको डायरेक्शन, ठीक है, कितनी भी दूरी आप जाओ, कुछ ना कुछ दिशा और दूरी। पहला लाइन हमेशा बोला जाता था ईस्ट में इतने मीटर जाओ, वेस्ट में इतने मीटर जाओ, ठीक है, साउथ में इतने मीटर जाओ। लेकिन अब जो क्वेश्चन आएगा तो दोनों में से कोई ना कोई एक मिस होगा। अगर आपको डिस्टेंस दिया होगा तो डायरेक्शन नहीं, डायरेक्शन दिया होगा तो डिस्टेंस नहीं। तो अब हम ये टाइप का क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं, ठीक, ऐसे भी क्वेश्चन एग्जाम में बनेंगे। ध्यान रखिएगा, डिस्टेंस होगा डायरेक्शन नहीं, डायरेक्शन होगा डिस्टेंस नहीं, पहली लाइन में, ठीक है। और जो मिस होगा लास्ट में वही क्वेश्चन भी बनने वाला है। तो आने वाले क्वेश्चन क्या है ये मैंने पहले ही आपको बता दिया। अब ये रही पूरी theory. A person travel four metre towards straight direction. अब मैं आपसे कहूं कि सीधे चार मीटर जाओ, अब कहां सीधे भाई, पूरब पश्चिम उत्तर दक्षिण कुछ तो बताओ। तो मैंने कहा ना कुछ ना कुछ मिस होगा। तो एक पर्सन स्ट्रेट डायरेक्शन जा रहा है। अब देखिए लास्ट में यही क्वेश्चन भी बनेगा, then find which direction start journey. कहता है आरंभ में वह व्यक्ति किस दिशा की ओर गया ये बताइए। अब ऐसे क्वेश्चंस कैसे सॉल्व करें, तो ध्यान रखिएगा इसमें स्टूडेंट क्या करता है कि जैसे मान लीजिए ऑप्शन की अगर बात है तो ऑप्शन इस तरीके से भी दे दे कि option number A then B then C then D. एक ऑप्शन में दे दिया जाएगा east then west then north then south. तो बच्चा क्या करेगा कि हर दिशा को ट्राई करेगा कि पहले वो पूरब में जाएगा, पश्चिम में जाएगा, उत्तर में जाएगा, कहीं ना कहीं तो आंसर मिलेगा, लेकिन ऐसे में लग जाएगा टाइम। आइए जरा एक दिशा में मैं भी जाके आपको और अच्छे से एक्सप्लेन करूं कि मैं मान लीजिए मेरा मन है भाई ईस्ट डायरेक्शन में जाने के लिए, तो ये देखिए मैं ईस्ट में चला गया चार मीटर। कहता है फिर राइट टर्न हो जाइए, पांच जाइए, तो ये राइट टर्न हो गया, पांच चला गया। अब कहता है पैंतालीस डिग्री, तो ये देखिए दोस्तों मेरा फेस साउथ में है, ठीक है, ये साउथ, ये वेस्ट, ये ईस्ट, ये नॉर्थ। तो मेरा फेस साउथ में है तो ये पैंतालीस डिग्री, ये पैंतालीस डिग्री, तो पैंतालीस डिग्री मुड़ गया, दो मीटर जाके स्टॉप। और कहता है कि इस समय इस व्यक्ति का face, at present his face located north west. तो जरा बताइए जब मैं ईस्ट की तरफ गया तो क्या मैं नॉर्थ वेस्ट पर आया? नहीं आया, तो मतलब ये गलत।
तो पहला लाइन ऐसे दिशा पे चलिए कि लास्ट लाइन नॉर्थ वेस्ट फंसे, और जिस डायरेक्शन में नॉर्थ वेस्ट फंसेगा वही है राइट आंसर। तो अगेन एंड अगेन बच्चा, जैसे अब देखिए मैं ईस्ट में गया नहीं आया, तो बच्चा फिर वेस्ट में जाएगा, फिर नॉर्थ में जाएगा, सारे ऑप्शन वो ट्राई कर लेगा कहीं ना कहीं, तो कम से कम तीन ऑप्शन दो ऑप्शन ट्राई तो करेगा, समय लग जाएगा। बट दोस्तों हम सीखेंगे कि एक ही डायग्राम बनाएंगे और एक में अगर सही हुआ तो ठीक, नहीं तो इसी में हम सही करेंगे। तो आइए जरा सीखते हैं कि कैसे इसमें सही होगा। देखिए इसी में समझिए भाई, गलत हो गया तो इसी में समझिए। मुझे बताइए क्वेश्चन के अकॉर्डिंग इस लाइन को होना चाहिए नॉर्थ वेस्ट में, एक्चुअल में होना चाहिए यहां पर। तो जरा बताइए इस लाइन को रोटेट करके यहां तक लाने में कितने डिग्री का रोटेशन? तो इस लाइन को यहां तक लाने में 90 डिग्री और क्लॉकवाइज, तो 90 डिग्री क्लॉकवाइज का रोटेशन चाहिए। तो इस लाइन को यहां तक लाने में जितने डिग्री का रोटेशन लगे उतना डिग्री स्टार्टिंग पॉइंट को घुमा दो। तो देखिए स्टार्टिंग पॉइंट ईस्ट में फेस है, 90 डिग्री क्लॉकवाइज में कहां आएगा? साउथ। तो 90 डिग्री क्लॉकवाइज में आ जाएगा साउथ। तो ये हमारा आंसर आ चुका है कि वह व्यक्ति साउथ की ओर ट्रेवल किया। जाके भी देख सकते हैं। तो ध्यान रखिए इस लाइन को क्वेश्चन के अकॉर्डिंग नॉर्थ वेस्ट में लाने के लिए जितने डिग्री का रोटेशन स्टार्टिंग पॉइंट को उतने डिग्री पे घुमा दीजिए। देखिए मान लीजिए एक और डायग्राम बनाकर देखते हैं, मान लीजिए एक और बनाकर देख लेते हैं कि मेरा मन हुआ कि भाई मैं नॉर्थ में जाऊंगा, ठीक है नॉर्थ में चले गए चार, फिर पांच मीटर, अब नब पैंतालीस डिग्री क्लॉकवाइज पे देखो आ जाऊंगा यहां, यहीं आऊंगा, ये ईस्ट, ये वेस्ट, ये नॉर्थ, ये साउथ, तो फेस आ जाएगा हमारा साउथ ईस्ट। तो फिर गलत, क्वेश्चन के अकॉर्डिंग होना चाहिए ये लाइन नॉर्थ वेस्ट। अब बताइए इस लाइन को घुमाकर यहां तक लाने में जितने डिग्री का रोटेशन हो स्टार्टिंग पॉइंट उतना ही मोड़ दीजिए। तो स्टार्टिंग पॉइंट ये देखिए नॉर्थ, 180 घुमाऊंगा तो फिर से क्या आ जाएगा साउथ। तो कहीं से भी आप आंसर निकालिए साउथ ही आएगा राइट आंसर। तो देखिए अब ट्राई कर लेते हैं, यहां से ये पर्सन चला साउथ, आंसर आ चुका है भाई साउथ, ट्राई कर रहे हैं, ये चार, फिर ये पांच, अब यहां से 45 डिग्री क्लॉकवाइज, तो बिल्कुल ये देखिए आ जाएगा नॉर्थ और वेस्ट, सही आ गया। तो बिल्कुल इसमें दो तीन चार डायग्राम नहीं बनाने हैं, एक ही डायग्राम बनाइए और क्वेश्चन के अकॉर्डिंग लास्ट लाइन को रोटेट करके क्वेश्चन के अकॉर्डिंग लाने में जितने डिग्री का रोटेशन लगे स्टार्टिंग पॉइंट को भी उतना ही डिग्री घुमा दीजिए, आपका आंसर सेट हो जाएगा। ठीक, चलिए बढ़िए अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन कुछ इस तरीके से, a person walk some distance toward east. अब देखिए आपको दिशा बता दिया, लेकिन दूरी नहीं बताया। एक व्यक्ति पूरब की ओर कुछ दूरी चलता है, कुछ दूरी मतलब कितना गया, और लास्ट में वही बनेगा कि व्यक्ति प्रारंभिक बिंदु से कितनी दूरी पूर्व की ओर चलता है। ठीक है, तो मैंने कहा ना स्टार्टिंग पॉइंट में कुछ ना कुछ मिस होगा। तो आइए दोस्तों पढ़ते चलिएगा और इसका डायग्राम भी बनाते चलते हैं कि जैसे ये है भाई स्टार्टिंग पॉइंट, ईस्ट डायरेक्शन में ट्रेवल करेगा, कितना ट्रेवल किया नहीं पता, तो मान लो भाई एक्स मीटर चला। इसके बाद राइट टर्न हो जाओ और 100 मीटर चले जाओ, तो ये राइट टर्न हो जाएगा और 100 मीटर हो जाएगा। कहता है फिर लेफ्ट टर्न हो जाओ 30 मीटर, तो ये लेफ्ट टर्न हो गया 30 मीटर। ठीक है, ये हो जाएगा 30 मीटर, ये हो जाएगा 30 मीटर। इसके बाद कहता है फिर से लेफ्ट टर्न हो जाओ और 40 मीटर, तो ये हो जाएगा 40 मीटर। 40 मीटर पर यहां मिल जाएगा इन्हें मार्केट, ठीक है, बाजार पहुंच जाता है। तो ये पॉइंट ध्यान रखिएगा, यहां लिख देते हैं मार्केट, तो यहां पहुंच गया मार्केट दोस्तों, बाजार। चलिए अब सबसे इंपॉर्टेंट लाइन की इस समय ध्यान रखिएगा, एसएससी के पेपर में ऐसे भी लाइनों का इस्तेमाल किया जा रहा है कि if the air distance, if the air distance between starting point and market, तो कई बार बच्चे यही परेशान हो जाते हैं कि ये एयर डिस्टेंस क्या आ गई, हवाई दूरी क्या हुई बच्चे। तो जैसे देखिए दोस्तों, आप लोग अपने घर से कोचिंग के लिए आते हैं, तो अगर आपसे कहा जाए एयर डिस्टेंस से जाओ, भाई हेलीकॉप्टर से जाओ, तो हेलीकॉप्टर से जाएंगे तो लेफ्ट राइट तो टर्न होना नहीं है, स्ट्रेट जाएंगे आप। तो हवाई दूरी एयर डिस्टेंस, सीधे शॉर्टकट आप मिला दीजिए। तो देखिए ध्यान से, एयर डिस्टेंस हो जाएगा ये पॉइंट और ये पॉइंट, एयर डिस्टेंस, और ये एयर डिस्टेंस हो जाएगा दोस्तों 100 मीटर, 100 मीटर ये हो गया। अब कहता है बताइए स्टार्टिंग पॉइंट में वो कितना दूरी गया, तो कुछ नहीं है दोस्तों, इसमें भी पाइथागोरस है, ट्रिपलेट्स है। ट्रिपलेट्स अगर पता है तो देखिए बड़ी जल्दी आंसर आएगा। देखिए कैसे, देखिए बड़ी जल्दी आंसर आ जाएगा। इस पॉइंट को ऐसे पीछे ले जाइए और यहां से मिला दीजिए 90 डिग्री। तो दोस्तों देखिए ये 30 है तो यहां से यहां तक हो जाएगा 30, और देखिए ये कितना चले थे, लास्ट लाइन था 40, तो अगर ये 40 है तो 100 मीटर में ये 40, तो ये कितना हो जाएगा दोस्तों 60। तो एक पूरा यहाँ पे डायग्राम बना देता हूं कि एक राइट एंगल ट्रायंगल है जिसमें ये कितना है 100, एक है 60 और एक डिस्टेंस है 30 और थोड़ा सा डिस्टेंस ये x पता करना है ये। तो जरा बताइए, एक राइट एंगल ट्रायंगल में हाइपोटेनस पता है हमें, ठीक है, हाइपोटेनस पता है हमें 100 और परपेंडिकुलर और बेस, तो एक परपेंडिकुलर मान लो ये 60 है और ये हो जाए 30 प्लस एक्स, एक एक जीरो अगर कम कर दें तो ये हो जाएगा 10, ये हो जाएगा 6। तो दोस्तों ध्यान रखिएगा 10 कब आता है, जब एक 8 हो एक 6 हो, एक 8 हो एक 6 हो, तो 8 और 6 तो ये कितना हो जाएगा 8। अब यहां से 100 बनाना है, एक जीरो एक जीरो, तो 8 में भी एक जीरो लगा दो तो ये किसके बराबर हो जाएगा 80। तो ध्यान रखिएगा यहां से लेके यहां तक है ये पूरा 80, तो जिसमें 30 है तो ये x की वैल्यू क्या हो जाएगी 50, x की वैल्यू क्या हो जाएगी 50। तो दोस्तों जरा देखिए, अगर ट्रिपलेट्स पता है तो बड़ी जल्दी आंसर आएगा, और अगर ट्रिपलेट्स नहीं पता है तो फिर लगाना पड़ेगा पाइथागोरस। 100 का स्क्वायर 60 और 30 प्लस एक्स। देखिए ये भी बता देते हैं कि 100 का, देखिए ये कैलकुलेशन करना पड़ेगा, 60 का स्क्वायर प्लस 30 प्लस एक्स का स्क्वायर, ये करना पड़ेगा। तो ये कितना हो जाएगा दोस्तों 36, कैलकुलेट हो जाएंगी ये चीजें थोड़ी ऐसे, फिर ये घटेगा तो ये हो जाएगा 64, ठीक है 3600 घट जाएगा, तो फिर हो जाएगा 30 प्लस एक्स का होल स्क्वायर, फिर दोनों तरफ रूट ले रहे होंगे तो ये हो रहा होगा 80 और ये हो रहा होगा 30 प्लस एक्स, जो चीज हम पहले ही पता कर लिए थे कि 30 प्लस एक्स किसके बराबर 80। तो 30 अगर इसमें माइनस कर दीजिए तो ये देखिए x की वैल्यू, तो स्टार्टिंग में वो बंदा ईस्ट डायरेक्शन में कितना गया 50 मीटर। तो इतना ना करना पड़े इसलिए थोड़ा सा ट्रिपलेट्स ध्यान रखिए कि 30 प्लस एक्स किसके इक्विवेलेंट हो जाएगा 80 के। चलिए इसी प्रकार से एक और क्वेश्चन है दोस्तों, ये एक व्यक्ति पूर्व की ओर कुछ दूर चलता है, तो आइए एक क्वेश्चन फिर से सॉल्व कर ले। कुछ दूर चलता है तो पूरब दिशा में कितना गया नहीं पता, तो मान लीजिए ये x, फिर राइट टर्न होकर 80, तो ये हो गया राइट टर्न और ये हो गया 80। कहता है फिर लेफ्ट टर्न हो जाइए 20, तो लेफ्ट टर्न हो गया 20। कहता है फिर लेफ्ट टर्न हो जाइए 40 मीटर चल के मार्केट पहुंच जाइए, तो ये 40 मीटर होकर मार्केट पहुंच गया बाजार। अब कहता है कि एयर डिस्टेंस, तो ये एयर डिस्टेंस दोस्तों कितना 130। अब दोस्तों ये हाइपोटेनस में 130 है तो एक जीरो अगर हटाइए तो 13, 13 कितनी बार मैंने सॉल्व करा दिया अभी कि हाइपोटेनस 13 कब होगा, 13 कब होगा, तो याद कीजिए, जिनको याद आ गया तो भाई तुरंत आंसर। तो अब देखिए फिर से अगर निकालें तो ये एक्स मीटर वाली लाइन थोड़ा पीछे, ये थोड़ा पीछे, तो अगर ये 40 है तो ये कितना 40, ये 20 है तो ये कितना हो जाएगा 20। चलिए आइए, तो अगर मैं इस तरीके से बनाऊं कि ये हो जाए पूरा का पूरा One three zero, one three zero, और ये हो जाए फोर्टी, और ये हो जाए मान लीजिए ट्वेंटी, और ये हो जाए एक्स। ठीक है, तो ये हमें अगर सॉल्व करना है तो ये देखिए ये थर्टी हो जाए और ये फोर्टी और ये ट्वेंटी प्लस एक्स। तो जरा देखिए एक सौ तीस, अगर मैं एक सौ तीस और ये हो जाए चालीस और ये हो जाए ट्वेंटी प्लस एक्स, इसमें देखिए ये कुछ ट्रिपलेट्स में मैच नहीं हो रहा है, बट एग्जाम में जब कभी भी क्वेश्चंस आएंगे तो बिल्कुल आपको ट्रिपलेट्स मैच होगा। ठीक है, अगर मैं एक एक जीरो कम कर देता हूं तो तेरह, तो दोस्तों ध्यान रखिए तेरह तब आता है जब एक पांच हो और एक बारह हो, जब एक पांच हो एक बारह हो, तो ध्यान रखिएगा यहां पर ये जो पॉइंट है थर्टी, ये होना चाहिए थर्टी। अगर ये थर्टी हुआ तो ट्रिपलेट मैच हो जाएगा, क्योंकि ये देखिए फोर में कोई ट्रिपलेट्स नहीं बन रहा है, तो ये एक टाइपिंग मिस्टेक है, बाकी कोई इश्यू नहीं है। ऐसे आप लगाइए, रूट में कुछ चीजें बचेंगी, रूट में कुछ चीजें बचेंगी। तो क्या क्या यहाँ पर है, फोर्टी और ट्वेंटी प्लस एक्स, फोर्टी और ये हो जाएगा ट्वेंटी प्लस एक्स, ऐसे सॉल्व करना पड़ेगा। ठीक है, one six nine zero zero, ये हो जाएगा सिक्सटीन, फिर ये हो जाएगा ट्वेंटी प्लस एक्स का होल स्क्वायर। तो इस तरीके से सॉल्व करेंगे तो एक्स की वैल्यू कुछ रूट में आ रही होगी। बट यहाँ पर दोस्तों ध्यान रखिएगा, एक टाइपिंग स्टेट है यहाँ पर कि फोर्टी की जगह अगर हम यहाँ, ठीक है, फोर्टी जो है यहाँ पर थर्टी, यहाँ पर लिख दें थर्टी, यहाँ पर हो जाए थर्टी। तो आइए जरा देखिए कि अगर मैं कहूं कि ये अगर थर्टी है, ठीक है, थर्टी, तो फिर बिल्कुल मैच हो जाएगा कि अगर ये थर्टी है दोस्तों तो ये कितना हो जाएगा, फिफ्टी होगा। और अगर ये फिफ्टी होगा तो देखिए अब बड़ी आसानी से आंसर, तो कोई नहीं दोस्तों ये फिफ्टी ही आएगा, तब जाके ट्रिपलेट्स बनेंगे। तो अब जरा बताइए कि ये अगर फिफ्टी हो जाए तो जैसे ही यहाँ पर एक जीरो मैं कम करूंगा तो ये कितना हो जाएगा, पांच। तो जरा बताइए तेरह कब होता है, जब एक बारह हो एक पांच हो तब तेरह, तो तब देखिए ये मैच हो रहा है। तो जब भी ये क्वेश्चन आते हैं ट्रिपलेट्स बनवाता है। क्वेश्चन बनाने वाला कभी भी ये नहीं चाहता कि बच्चा कॉम्प्लिकेट तरीके से सॉल्व करे, तो अगर ऐसे क्वेश्चन है तो ट्रिपलेट्स वाले ही होंगे। ठीक है, तो जरा बताइए इसकी पूरी की वैल्यू कितनी हो जाएगी, एक सौ बीस। और अगर ये एक सौ बीस हो जाएगी, अगर ये बीस है तो x की वैल्यू कितनी हो जाएगी दोस्तों, हंड्रेड हो जाएगी, हंड्रेड। ठीक है, तो यहां पर आप थर्टी करेंगे, थर्टी के अकॉर्डिंग इसको चलेंगे, थर्टी।
ये बाकी अगर नहीं है तो देखिए कॉम्प्लिकेट हो जाएगा, इस तरीके से सॉल्व करते चले जाइए। 169 जैसे पिछला मैंने एक्सप्लेन किया ऐसे घटाइए, बट ये रूट से बाहर नहीं आएंगे, रूट में बचा रहेगा। तो ऑल अबाउट कैलकुलेशन। आइए तो अगला जो एक टाइप यहां पर है इसको बोलते हैं कोडेड फॉर्म। ये कोडेड फॉर्म भी देखिए ध्यान से तो बच्चों, लेटेस्ट, लेटेस्ट है, ये अपडेटेड क्वेश्चन है कोडेड फॉर्म। तो आइए जरा देखते हैं कोडेड फॉर्म में क्वेश्चन किस तरीके से पूछे जाते हैं। ये रहा पूरा का पूरा एक पैटर्न, ये रहा पूरा का पूरा एक पैटर्न। पहले क्वेश्चन को समझिए। कहता है कि जब कभी भी एट द रेट बी, दो लोगों के बीच में एट द रेट लगेगा तो उसका मीनिंग है A is north of B, A B के नॉर्थ में है। परसेंटेज का मतलब हो जाएगा, ध्यान रखिएगा, एट द रेट का मतलब नॉर्थ, परसेंटेज का मतलब ए बी के साउथ में है, परसेंटेज का मतलब, तो यहां भी लिख लेता हूं, एट द रेट का मतलब नॉर्थ, परसेंटेज का मतलब हो जाएगा साउथ, हैश का मतलब हो जाएगा ए बी के ईस्ट में है, तो हैश का मतलब हो जाएगा ए जो है बी के ईस्ट में है, डॉलर का मतलब हो जाएगा ए बी के वेस्ट में है। तो ये पॉइंट हमने अच्छे से समझ लिया। फिर इसके बाद हमें एक एग्जांपल दिया जा रहा है कि अगर ए एट द रेट यहाँ नंबर आ जाए 20, तो समझ लीजिए एट द रेट का मतलब नॉर्थ में है और डिस्टेंस कितना है 20 मीटर। तो कुछ नहीं, थ्योरी को इनने कन्वर्ट कर दिया, थ्योरी को इनने कन्वर्ट कर दिया कोड के अकॉर्डिंग। तो आइए जरा इसका मीनिंग हम क्या निकालेंगे, इसका मीनिंग हम निकालेंगे हैश। तो हैश का मतलब ईस्ट, तो टी एस के ईस्ट में है और 50 मीटर पर है। इसका मीनिंग क्या निकालेंगे हम, एट द रेट, तो एट द रेट का मतलब नॉर्थ में, तो टी यू के नॉर्थ में है 30 मीटर पर। इसका मीनिंग हम निकालने वाले हैं कि यू वी के, डॉलर का मतलब वेस्ट में है, वेस्ट में 20 मीटर, और ये फिर आ गया एट द रेट नॉर्थ में है, नॉर्थ में 20 मीटर, फिर आ गया हैश, तो हैश का मतलब ईस्ट में है, ईस्ट में 30 मीटर, फिर आ गया परसेंटेज, परसेंटेज का मतलब साउथ में है, साउथ में 40 मीटर, फिर आ गया डॉलर, तो डॉलर का मतलब हो जाएगा वेस्ट में 10 मीटर, फिर आ गया परसेंटेज, तो परसेंटेज का मतलब साउथ में है 30 मीटर। तो हमने पूरा ये कोडेड फॉर्म को अच्छे से एनालिसिस कर लिया। अब इस पर देखिए डायग्राम, ठीक है, थोड़ा सा डायग्राम बनेंगे ये, आइए देखते हैं कैसे बनेगा। कहता है कि टी एस के साउथ में, टी एस के साउथ में है, तो अगर मैं कहूं ये एस हो जाए, ठीक है, चलिए स्पेस देखते हैं, टी एस के साउथ में, तो अगर मैं कहूं ये एस हो जाए तो एस के साउथ में आने दीजिए, एस के साउथ में 50 मीटर, ये हो जाएंगे 50 मीटर, ये हो जाएगा टी। पहला पॉइंट हो गया टी एस के साउथ में। अब टी जो है यू के नॉर्थ में, टी जो है यू के नॉर्थ में दिखना चाहिए, टी जो है यू के नॉर्थ में दिखना चाहिए। कितने मीटर? 30 मीटर। तो ये हो जाएगा दोस्तों 30 मीटर। ठीक है, तो दो लाइन हो गए अपने कि हैश का मतलब ईस्ट, तो टी जो है एस के ईस्ट में, दोस्तों ये गलत हो चुका है, हमने नॉर्थ बना दिया। ठीक है, टी एस के ईस्ट में होगा, तो अगर ये एस है तो एस के ईस्ट में चले जाइए। ठीक है, टी एस के ईस्ट में, तो ये मिल जाएगा टी 50 मीटर। टी यू के नॉर्थ में, तो टी जो है यू के नॉर्थ में दिखना चाहिए, तो ये हो जाएगा यू, और यू के नॉर्थ में ये दिख जाएगा कितना? 30 मीटर। बनाते चलिए, यू जो है वी के वेस्ट में दिखना चाहिए, तो इधर अब जगह है क्या, तो इधर जैसे इतना है, तो ये जैसे मान लीजिए वी है, इतना दिख जाएगा, तो वी के वेस्ट में, ठीक है, वी के वेस्ट में 20 मीटर, तो ये डिस्टेंस हो जाएगा 20 मीटर। इसके बाद W V के नॉर्थ में 20 मीटर, तो V के नॉर्थ में 20 मीटर, तो ये 20 मीटर पर दिख जाएगा W। चलिए यहां तक क्लियर दिख रहा है, दिख रहा है। फिर इसके बाद यहां तक बना लिया बच्चों। अब X W के ईस्ट में है और 30 मीटर, तो X W के ईस्ट में, तो ये 20 है, तो ये 20 और ये 10, तो यहां पे आ जाएगा दोस्तों X। चलिए यहां तक क्लियर दिख रहा है, ठीक है, यहां तक बन गया। X जो है W के ईस्ट में है। अब R S के साउथ में, तो R जो है S के साउथ में जाएगा 40 मीटर, इसको पार कर जाएगा, ये 30 है, थोड़ा सा और पार कर जाइए, तो ये हो जाएगा 40 मीटर। 40 मीटर पे आ जाएगा यहाँ पे कौन? आर। चलिए ये भी बन गया। अब आर क्यू के वेस्ट में 10 मीटर, तो देखिए ध्यान से, ये पूरा 50 है, ठीक है, तो कहता है कि आर जो है क्यू के वेस्ट में 10 मीटर, तो क्यू यहीं कहीं लगा लेते हैं वेस्ट में 10 मीटर। फिर क्यू, क्यू जो है पी के साउथ में दिखेगा 30, पी के साउथ में दिखेगा 30, तो देखिए यहां से यहां तक 10 मीटर है, थोड़ा और चले जाएंगे तो पी के साउथ में दिखेगा 30। तो कुछ नहीं, पॉइंट से पॉइंट बस मिलाते चले जाने हैं हमें। तो ये बन गया डायग्राम, पॉइंट से पॉइंट मिला दिया। पहला क्वेश्चन, पॉइंट पी के अकॉर्डिंग टी किस दिशा पर है? पॉइंट पी के अकॉर्डिंग टी किस दिशा में है? तो देखिए ये पी है, और ये हो जाएगा ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ। तो कौन सी दिशा? नॉर्थ ईस्ट। तो बढ़िया आंसर हम दे देंगे नॉर्थ ईस्ट। तो बस इसमें वाले क्वेश्चन में ध्यान रखिएगा, पूरे थ्योरी को कोड कर दिया गया है, कन्वर्ट कर दिया गया है। पॉइंट आर से पॉइंट वी तक की टोटल डिस्टेंस बोला गया है, टोटल डिस्टेंस। तो आर से लेके वी तक का टोटल डिस्टेंस। तो चलते चलिए 40 50, तो 40 प्लस 50 प्लस 30 प्लस 20, तो 5 4 9 10 11 12 13 14, तो ये हो जाएगा 140 मीटर। ये आंसर हो जाएगा इसका। फिर इसके बाद देखिए इस पर एक एनालॉजी बेस्ड पर भी क्वेश्चन है कि निम्नलिखित पांच में से चार निश्चित प्रकार से समान है, कोई एक डिफरेंट है। तो जरा देखिए आर और पी को जरा देखिएगा कैसे हैं वो, आर पी को, यू और डब्ल्यू को। तो आर और पी को देखिए जरा, तो आर से पी अगर देखें तो नॉर्थ ईस्ट में है, तो आर से अगर पी को देखें नॉर्थ ईस्ट पे है, ठीक है। यू से वी को, यू से डब्ल्यू को देखो तो यू से डब्ल्यू भी सेम वही नॉर्थ ईस्ट पर है, सिमिलरिटी हो गई। फिर क्यू से टी को देखो तो क्यू से टी को अगर देखा जाए तो क्यू से टी भी देखो नॉर्थ ईस्ट पर है, तो ये सिमिलरिटी हो गई। फिर एस से पी को देखिए तो एस से पी ये अलग हो गया, सब नॉर्थ ईस्ट पर हैं लेकिन एस से पी अलग जा रहे हैं। ऐसे आर टी को भी देख लीजिए, नॉर्थ ईस्ट पर होगा आर और ये देखिए आर और टी, तो ये भी नॉर्थ सेम सेम, तो सारे ऑप्शन सही है, बस ये अलग है, सब नॉर्थ ईस्ट पर इंडिकेट हो रहे हैं। आर से देखिए नॉर्थ ईस्ट पर, ये भी नॉर्थ ईस्ट पर दिखेगा, ये भी नॉर्थ ईस्ट पर दिखेगा, ये भी नॉर्थ ईस्ट पर, लेकिन ये नहीं दिखेगा। तो ये एनालॉजी के टर्म्स पर भी क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं। अगला क्वेश्चन इसी कोडेड पर है कि यदि साउथ ईस्ट कॉल्ड, अच्छा कन्वर्टेड, देखिए दोस्तों रियल में डायरेक्शन में रहते हैं इस तरीके से, ये ईस्ट है, ये वेस्ट है, ये नॉर्थ है, ये साउथ है। फिर सब डायरेक्शन बना लीजिए तो ये साउथ ईस्ट होता है, ये नॉर्थ ईस्ट होता है, और इसके बाद ये साउथ वेस्ट हो जाएगा और ये नॉर्थ वेस्ट हो जाएगा। अब कन्वर्ट करके क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, कन्वर्ट करके कैसे, देखिए देखिए जिस तरीके से ये कन्वर्ट करके कहता है कि साउथ ईस्ट को क्या बना दिया जाए, ईस्ट। साउथ ईस्ट ये होता है, कहता है कि ये ईस्ट बन जाए, ठीक है भाई बन गया। इसके बाद कहता है कि नॉर्थ वेस्ट, नॉर्थ वेस्ट कहाँ होता है, ये ये क्या बन जाए भाई, वेस्ट बन जाए।
साउथ वेस्ट, साउथ वेस्ट कहाँ होता है, ये ये क्या बन जाए, साउथ बन जाए। तो ऐसे चलते चलिए तो रियल में जहां पर नॉर्थ होता है वो क्या बन चुका होगा, तो इसके अकॉर्डिंग यहां पर क्या आ जाएगा, ये क्वेश्चन है। ये होते हैं कोडेड फॉर्म के ऐसे कि दक्षिण पूर्व, दक्षिण पूर्व अगर पूरब बन जाए, उत्तर पश्चिम अगर पश्चिम बन जाए, दक्षिण पश्चिम दक्षिण बन जाए, तो जिस तरह उत्तर है उसको क्या कहा जाएगा। तो जरा बताइए, साउथ है, साउथ का अपोजिट क्या हो जाएगा, नॉर्थ। तो जरा बताइए यहाँ क्या आ जाएगा, नॉर्थ वेस्ट। सारा निकाल सकते हैं, ये नॉर्थ ईस्ट बन जाएगा, अब ये बन जाएगा साउथ वेस्ट बन जाएगा, ये बन जाएगा साउथ ईस्ट। तो हमें अगर दो दिशाएं दे दी जाए तो पूरी दिशाएं भी हम बना सकते हैं, ठीक। तो ये हो गया कोडेड फॉर्म से, ऐसे भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। आइए बढ़ते हैं जैसे इस प्रकार के क्वेश्चन को अब डायरेक्ट कि ये चीजें आपके दिमाग में चलना चाहिए कि अगेन यहां पर अगर मैं बनाऊं ये ईस्ट, ये वेस्ट, ये नॉर्थ, ये साउथ, ये साउथ ईस्ट, ये नॉर्थ ईस्ट, ये नॉर्थ वेस्ट और ये हो जाएगा साउथ वेस्ट। तो आ जाइए जरा देखते हैं ध्यान से, ये ईस्ट, ये वेस्ट, ये नॉर्थ, ये साउथ, ऐसा। चलिए चलिए देखिए दोस्तों, कहता है कि यदि south west is called north east, दक्षिण पश्चिम को उत्तर पूर्व कहा जाए तो दक्षिण पश्चिम ये है, ये उत्तर पूर्व हो जाए, नॉर्थ ईस्ट हो जाए। फिर इसी तरीके से कहता है नॉर्थ वेस्ट साउथ ईस्ट हो जाए, साउथ ईस्ट हो जाए, तो इस तरीके से साउथ क्या कहलाएगा, ये साउथ क्या कहलाएगा। तो हमें दो चीजें बता दिया कि रियल में जहां साउथ वेस्ट होता है वो नॉर्थ ईस्ट बन गया, रियल में जहां नॉर्थ वेस्ट होता है अब वो साउथ ईस्ट बन गया। तो रियल में जहां पे साउथ होता है यहां पर अब क्या आ जाएगा, ऐसा ही इनका क्वेश्चन है। तो जरा बताइए, ये ईस्ट कॉमन है तो ये दिशा ईस्ट है तभी यहां भी ईस्ट होगा, यहां ईस्ट होगा, तो ये साउथ होगा और ये नॉर्थ होगा और ये हो जाएगा वेस्ट। तो रियल में जहां पर साउथ है अब वो क्या बन चुका है, नॉर्थ बन चुका है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, नॉर्थ हो जाएगा इसमें। तो ये कहलाते हैं एक बेसिक बेसिक क्वेश्चन कोडेड वाले, basic basic question coded form वाले। चलिए इसके बाद होता है दोस्तों परछाई के आधार पर, शेडो पर बेस्ड क्वेश्चन, परछाई। तो परछाई के आधार पर जरा देखिए दोस्तों, ये एक फॉर्मेट हमने बना रखा है कि एक कॉन्सेप्ट क्लियर कीजिए मॉर्निंग सेशन। मॉर्निंग सेशन अगर क्लियर है तो इवनिंग को आप जस्ट उल्टा कर दीजिए, दोनों को एक साथ अगर रखेंगे तो गलतियां हो सकती हैं। देखिए जैसे मॉर्निंग सेशन है, सुबह का वक्त है, सूर्य जो है पूर्व दिशा की ओर है, सूर्य जो है पूर्व दिशा की ओर है, तो सुबह के वक्त है सारी की सारी परछाई, सारी की सारी शेडो सारी की सारी जो शेडो है वो पश्चिम में ही बनेगी। अब मान लीजिए सुबह के वक्त जैसे मैं ऐसे ही सूरज को देख रहा हूं सुबह के वक्त, तो मेरी परछाई पश्चिम में बनेगी। तो पहला पॉइंट, अगर मैं कहता हूं कि मॉर्निंग सेशन में सुबह के वक्त मेरी परछाई अपोजिट बन रही तो मेरा फेस कहां होगा? ईस्ट की तरफ होगा। ठीक, मॉर्निंग सेशन में अगर शेडो अपोजिट बन रहा है तो वह बंदा सूरज को मतलब ईस्ट की तरफ देख रहा होगा। तो ऐसा ही कुछ पॉइंट यहां पर भी लिखते चले गए हैं, तो इनको आपको समझ लेना है। मॉर्निंग सेशन सुबह के वक्त सूर्य की दिशा में होगा और परछाई पश्चिम दिशा में बनेगी। तो अगर व्यक्ति सूर्य की ओर देख रहा है तो परछाई उसके विपरीत बनेगी, ठीक। बट ये समझना है जब फेस दक्षिण पर हो, जब फेस उत्तर पर हो, जब फेस ऐसे कि कोई पर्सन अगर ऐसे कि नॉर्थ की तरफ देख रहा है तो हम कहेंगे उसकी परछाई उसके लेफ्ट की तरफ बन रही है, और कोई अगर ऐसे साउथ की तरफ देख रहा है तो कहेंगे उसके अकॉर्डिंग राइट साइड में शैडो बन रहा है, राइट साइड में शैडो बन रहा है, ठीक। कि जैसे आप और हम हैं, शैडो मान लीजिए इधर, ये सन इधर है, ठीक है, मेरे लेफ्ट में सन है, आप मुझे देख रहे हैं, तो हम दोनों की परछाई शैडो इधर ही बन रही होगी, लेकिन मैं कहूंगा मेरे अकॉर्डिंग राइट और आपके अकॉर्डिंग लेफ्ट बन रही है। मॉर्निंग सेशन। इवनिंग होगा तो यही उल्टा, सन होगा वेस्ट में, शैडो इधर, और इवनिंग में मेरा शैडो मेरे लेफ्ट में और आपके राइट में बन रहा होगा। बस यही कॉन्सेप्ट समझना है हमें। तो ये सारा का सारा पॉइंट यहां पर लिखे दिया गया है, इसको भी अच्छे से समझ लीजिएगा भाई। फेस साउथ में होता है तो राइट साइड में, फेस नॉर्थ में होता है तो लेफ्ट साइड में शैडो बनेगा। और ये सेम एज इट इज है इवनिंग सेशन के लिए। इस पर देखिए एक पूरा डेटा यहां पर लिख दिया गया है, ये देखिए इस पर एक क्वेश्चन देख लीजिए, ठीक है, इस पर बस एक क्वेश्चन देख लीजिए। ये once a morning, once a morning, ठीक है, Uday and Vishal walking to each other face to face. तो जैसे इस तरीके से देख लीजिए, बहुत ही सिंपल तरीके से, ये जैसे सुबह का वक्त है, सन ऐसे है, विशाल ये ईस्ट हो जाए, ये वेस्ट हो जाए, ये नॉर्थ और ये साउथ। तो कहता है कि एक सुबह उदय और विशाल एक दूसरे की मुख की तरफ चले आ रहे करे हुए, जैसे ही दोनों मिलते हैं तो विशाल की परछाई उदय के एकदम बाईं तरफ बन रही है। तो मान लीजिए दोस्तों कि ये एक पर्सन हो जाए उदय और ये पर्सन हो जाए विशाल, ठीक, फेस टू फेस, दोनों की शेडो इधर ही बनेगी। तो कहता है कि जैसे ही दोनों मिलते हैं, if Vishal shadow just exactly to the left of Uday, लेकिन उदय के तो राइट में बन रहा है, उदय के लेफ्ट में बनना चाहिए, तो ध्यान रखिएगा लेफ्ट वाला पर्सन इधर होगा। ये देखिए अगर हम यहां पर उदय को रखें तो उदय के लेफ्ट में शेडो बन रहा होगा और ये हो जाए विशाल, तो अब थ्योरी मैच कर लीजिए, जैसे दोनों मिलते हैं विशाल की परछाई उदय के एकदम बाईं तरफ, ये देखिए उदय के एकदम बाईं तरफ बन रही है। तो क्वेश्चन में कहता है कि बताइए उदय का फेस किस दिशा में होगा, तो बड़े आसानी से हम बोल रहे होंगे नॉर्थ डायरेक्शन में होगा उत्तर। तो दोस्तों कभी भी ऐसा क्वेश्चन आ जाए तो या तो नॉर्थ या तो साउथ ही इस पर आंसर होता है। ठीक है, ऐसे ही क्वेश्चन हैं दोस्तों। तो ये जो सेशन था आज की क्लास में हमने सीखा direction and distance के बेसिक कॉन्सेप्ट के साथ टाइप वाइज टाइप सारे क्वेश्चंस, सारे टाइप वाइज टाइप क्वेश्चंस को हमने डिस्कस किया। तो चलिए दोस्तों आज की क्लास यहीं तक रहेगी, मिलते हैं अगले सेशन में। Good bye, thank you.